हमें ये याद रखना है कि जब विचारों में देशित, लोखित उसके बजाएं राजनीती हावी होती हैं, तो उसका रुक्षान देश को उठाना पड़ता है। जब हर कोई अलग-अलग सोता है, तो क्या पनाव होते हैं, उसका गवाँ आप दो दिन से जहां विराजमान है, वो सरदार सरवर रेम भी उसका एक बहुत बड़ा उदाना है। साथियों केवडिया प्रवास के दोरान, आप सभी ने सरदार सरवर रेम की विशालता देखी है, बव्यता देखी है, उसकी शक्ती देखी है, लेकिन इस रेम का काम बरसों तक अटका रहा, फसा रहा। आजादी के कुछ वर्षों के बाद शुरू हुआ था, और आजादी के पच्चतर वर्ष जब सामने आये हैं, अभी कुछ साल पहले वो पूरा हुआ, कैसी कैसी बात हाए, कैसे कैसे लोकों के द्वारा रुकावटे, किस प्रकारते सम्विधान का दुरूप्यों करने का प्रयास हुआ, और इतना बड़ा प्रोजेक्ट, जनहीद का प्रोजेक्ट, इतने सालों तक लटका रहा, आज इस डेम का लाप, गुजरात के साथ ही मद्द प्रदेश, महाराष्टर और राजस्थान के लोगों को भी हो रहा है, इस बांद से गुजरात की दस लाख हेक् हेक्टर जमीन को, राजस्तान की धाई लाख हेक्टर जमीन को, सिंचाई की सुविदा सिनिश्चित हुई है, गुजरात के नव हजार से ज्यादा गाउं, राजस्तान और गुजरात के अनेकों छोटे बड़े शहरों को घरेलू पानी की सप्लाई, इसी सरदार सरोबांद की विज़े से हो पा रही है और जब पानी की बात आती है तो मुझे प्रसंग भी आ जाया दाता है कि जब नर्वदा का पानी अनेक विवादों में रहा अनेक संकटों से गुजरे आखिर कर कुछ रास्ते निकले लेकिन जब राजस्तान को पानी पहुंचाया तो बैरोसी जी सिखावत और जस्वन सिंग जी दोनों गांधी नगर स्पेशली मिलने आए मैंने पूछा क्या काम है बोले आकर के बताएंगे वाए और मुझे उतना उन्होंने अभिनंदन दिये इतने अशिरवाद दिये इतनी बड़का इतना प्यार इतनी भावना क्या है अरे बोले भाई इतियास गवाँ है कि पानी के बुंद के लिए भी युद्ध हुए है लराईयां हुई है दो-दो परिवारों के बीच बटवारा हो गया है बिना कोई कोई संगर्ष बिना कोई जगड़े गुजरात से नर्वदा का पानी राजस्तान पहुंच गया राजस्तान की सूखी धर्ती को अपने पानी पहुंचाया यह हमारे लिए तने गर्व और अनन का विशा है और इसलिए हम तुम्हें मिलने आए हैं आप देखिए यह काम अगर पहले हुआ होता है इसी बांद से जो बिजिनी प्यादा हो रही है उसका अधिकाउश लाब मद्द प्रदेश और महराष्ट को हो रहा है साथियों यह सब बरसों पहले भी हो सकता था लोग कल्याण की सोच के साथ विकास को सर्वोच्च प्रात्विक्ता की अप्रोच के स इलाब पहले भी मिल सकते थे लेकिन बरसों तक जनता इन से बंचीत रही है और आप देखिए जिन लोगों ने ऐसा किया उन्हें कोई पस्चाता आप नहीं है इतना बड़ा राष्टिय नुक्सान हुआ बाद की लागत कहां से कहां पहुँच गई लेकिन जो इसके जिम्मेदार थे उनके चहरे पर कोई शिकन नहीं है हमें देश को इस प्रबृत्ती से बाहर निकालना है साथियों सरदार प्रटेल की इतनी विशाल प्रतिमा के सामने जाकर दर्सन करके आप लोगों ने भी नई उर्जा मैसुस की होगी आपको भी एक नई प्रेणा मिली होगी